नमस्कार इंदुस्तानों से दंगल में आप सभी का स्वागत है मैं आप सभी के बीच एक बिल्कुल नहीं घोड़े का वीडियो लेकर आया है इस वीडियो को आप लोग लास टक देखते रहे हैं घोड़ा कितनी सफाई के साथ रोड़ पे गोड़े का प्रिप्रेशन किया जा रहा है बारिस के मौसम में फिल्ड अच्छा नहीं होने के कारण रुट पे गोड़े का त्यारी किया जा रहा है आप सभी लोग इस वीडियो को देखिए गोड़ा कितनी सफाई के साथ आगे की और अगरसर है कितना उतेजित है गोड़ा और गोड़े का कलर सबजा है गोड़े की नसल की मैं बात करूँ तो गोड़े का जो नसल है सिंधी है और गोड़े का एच चारदत है गोड़ा काफी अच्छा पैरबाजी कर रहा है गोड़े में जो उतेजना है जो ललक है वो आप सभी लोग वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं और इस जो गोड़े सवार एजाज खान जो आज के अच्छे सवारों में सवार एजाज खान के नाम सुमार है तो आप सबी लोग इस वीडियो को लाट तक देखिए और मैं अनुवर सभासत जी का और भी घोड़े का नए घोड़े का वीडियो लेकर आऊँगा अनुवर सभासत जी के पास कई नए घोड़े उनके बेड़े में सामिल हुए हैं आप सभी लोग इस वीडियो को लाट तक देखिए और मैं बता दू कि अनुवर सभासत जी काफी अच्छे रेसर घोड़े रखते हैं यह उत्तर परदेश और बिहार में काफी चर्चा है तो आप सभी लोग इस वीडियो को लाट तक देखिए और कमेंट करके जरूर बताए कि अनवर सभासत जी का नया खोड़ा कैसा परबाजी कर रहा है और भविस इसका कैसा आने वाला है सवार एजाज से और घोड़े से ताल मिल कैसा है मैं और बहुत जल्द आगे वीडियो और भी घोड़े का लेकर आऊंगा आप सभी लोग हिंदुस्तान होसे दंगल तो नोटिपिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले वीडियो देख पाएं और जीतने लोग हिंदुस्तान होसे दंगल यूटूब चैनल से लोग जूड़ते जाएंगे उतना ही हाउसला मेरा भी बढ़ेगा और मैं आप सभी के सामने अधिक से अध यह बहुत लोग बोल रहा हैं कि लाइव नहीं आते हैं तो कोई कमेंट में टॉपिक बताएं किसी टॉपिक पर अगर मैं लाइव आऊं चाहें गोड़े की चाल की हो या गोड़े का रख रखाव का हो या किसी दावा का हो अगर आप सभी लोग कमेंट करके बताते हैं तो मैं जरूर कोशिश करूँगा कि आप सभी के सामने मैं लाइव आओ और उस चीज को आप सभी के सामने रखूँ वीडियो कैसा लगा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद